ए, बी और आर लाइन से ही हम संकर बाजरा तैयार करते हैं। तो प्रश्न ये उठता है, एक जिज्ञासा उठती है मन में कि ये ए लाइन आखिर है क्या, इसके बारे में बताइए।
ए लाइन जो होती है वो मादा लाइन है, जिस, जिसको अपन मेल स्टाइल लाइन बोलते हैं। अपनी जो ए लाइन है वो मादा लाइन में इसलिए बता रहा हूँ कि इसमें परागकण नहीं आते हैं और परागकण अपन दूसरा भी जिस पौधे का अपन चाहते हैं उसमें संक्रमण कराना या उसका क्रॉस कराना, वो अपन परागकण दूसरे पौधे के ला करके उसको अपन क्रॉस करा सकते हैं।
जी डॉक्टर साहब, अब तो मेरी जिज्ञासा और भी ज़्यादा बढ़ गई है ये जानने के लिए कि जिस तरीके से आपने ए लाइन के बारे में बताया, तो ये भी बताइए कि बी लाइन क्या है, इसका क्या महत्व है?
ए लाइन को बनाने के लिए अपन को बी लाइन से क्रॉस कराना पड़ता है, जिसको कि अपन एक मेंटेनर लाइन बोलते हैं। बी लाइन को हमेशा मेंटेनर इसलिए बोलते हैं कि पर्टिकुलर वो जो ए लाइन है, जो मेल स्टाइल लाइन है, जो मादा लाइन है, उसका बीज बनाने के लिए बी लाइन को काम में लेते हैं, ताकि उसका बी लाइन का परागण से अपन संकरण कराएँगे तो जो बीज बनेगा वो ए लाइन का बनेगा। इसके लिए अपन इसको मेंटेनर लाइन को लेते हैं और मेंटेनर लाइन का बीज बनाने के लिए सिंपल अपन पृथक्करण की दूरी रखते हुए एक फील्ड में ये बी लाइन लगा लेंगे तो उसका बीज उत्पादन सीधा सीधा बी लाइन का हो जाएगा।
जी डॉक्टर साहब, आपने ए लाइन और बी लाइन के बारे में बताया, तो अब कहीं ना कहीं मेरे मन में ये भी बात आ रही है कि जो आपने आर लाइन का जिक्र किया था, क्या वो इन लोगों के सहयोग के लिए, ए और बी लाइन के सहयोग के लिए है, या उसका क्या उपयोग है, इसके बारे में बताइए।
जब ए लाइन का बीज अपन को मिल गया बी से क्रॉस कराने के बाद में, तो यहाँ तक का जो प्रक्रिया होती है वो प्रजनक बीज और आधार बीज की होती है। लेकिन जैसे ही अपन बात करते हैं सर्टिफाइड की, प्रमाणित बीज या संकर बीज की, तो उस स्थिति में अपन को ए लाइन को आर लाइन से क्रॉस कराना पड़ता है और आर लाइन वो लाइन है जिससे कि ए को क्रॉस कराते ही आपको संकर बीज मिल जाए। तो वो हमारा बीज ये जो नई वैरायटी, जो नई किस्म जो विकसित करते हैं, उसी समय हम एक पर विशेष रूप से एक आर लाइन को चयन करते हैं जिससे कि ए लाइन को क्रॉस कराएं और ए को क्रॉस कराने के बाद में जो बीज मिलेगा उसको अपन प्रमाणित बीज या संकर बीज बोलेंगे।